हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है best web hosting for blogging. तो दोस्तों अब आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं ब्लॉगिंग के लिए सबसे कमाल का Web Hosting, और यहां पर आपको मिलेगा अनलिमिटेड बैंडविड्थ, Free Domain और एक डिस्काउंट लिंक भी दे रहा हूं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जिसके थ्रू जाके परचेस करने से आपको मिलेगा 90% का डिस्काउंट और साथ में Promo Code भी दूंगा मैं आपको, ठीक है। और गाइज यहां पर सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप हमारे लिंक के थ्रू जाके परचेस करोगे तो जब भी आप रिन्यू कराओगे आपको डबल प्राइस नहीं देना पड़ेगा। जिस प्राइस में आप आज खरीदोगे ना उसी प्राइस में आपका रिन्यूअल भी हो जाएगा। तो गाइज ये एक बहुत ही एक्साइटिंग ऑफर है, तो मैं कहूंगा कि आप बिल्कुल भी इसे जो है मिस ना करें, ठीक है गाइज। तो इस वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब भी हम कोई वीडियो पर नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ब्लॉगिंग के लिए सबसे कमाल के Web Hosting की, ठीक है। डिस्काउंट लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। अगर आप उसके जाके थ्रू जाके परचेस करते हो आपको 90% का डिस्काउंट मिलेगा और एक Promo Code है जिसको आप यूज कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में। आप इन दोनों को अगर अप्लाई करते हो तो आपको सारी फैसिलिटीज जो है वो मिल जाएगी, ठीक है। अगर आप हमारे लिंक के थ्रू जाके Promo Code को अप्लाई करते हो तो आपको 90% का डिस्काउंट मिलेगा और रिन्यूअल पे आपकी प्राइसिंग बढ़ेगी भी नहीं, ठीक है। तो ये दोनों फायदे आपको मिलते हैं। और अब ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा, मैं इसको नहीं हटाऊंगा। आप इस वीडियो को आगे एंड तक जरूर देख लो, क्योंकि ये जानना भी जरूरी है कि कौन सा प्लान लेना चाहिए, कितने टाइम के लिए लेना चाहिए, किसमें आपको सबसे ज्यादा बेनिफिट मिलने, मिलने वाला है। तो गाइज थोड़ा सा रुक जाओ, फिर लिंक पे क्लिक करके परचेस कर लेना, कोई इश्यू नहीं है, आपको डिस्काउंट तो तब भी मिलेगा और अभी भी मिलेगा, ठीक है। तो चलो अब आगे बात करते हैं। देखो आ, ये कंपनी है माइल्सवेब, ठीक है। अब माइल्सवेब की सबसे अच्छी बात यह है कि इंडिया की टॉप कंपनी है ये, ठीक है। माइल्सवेब इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी है। अगर आप देखो नंबर ऑफ सर्वर्स की बात कर ले, नंबर ऑफ यूजर्स की बात कर ले, चाहे कुछ भी कर ले, हमको जो सबसे टॉप पे जो कंपनी मिलेगी इंडियन सर्वर वाली और इंडिया की ही कंपनी, ठीक है, जिनका ओरिजिन इंडिया का है, वो माइल्सवेब है, ठीक है। सबसे पावरफुल इंडियन कंपनी है होस्टिंग के मामले में माइल्सवेब, ठीक है। ये चीज आप अपने दिमाग में बिठा लो। अब यहां पर अगर इसके रिव्यूज देख ले अगर हम, तो वो भी बहुत ही कमाल के। अगर आप ट्रस्ट पायलट पर रिव्यू देख लो तो 4.9 आउट ऑफ 5 है, ठीक है। और ऐसा भी नहीं कि रिव्यूज कम है, 8751 रिव्यूज है गाइस। ये बहुत बड़ा अमाउंट होता है जब हम नंबर ऑफ रिव्यूज की बात करते हैं ना, तो ये बहुत बड़ा अमाउंट है। और गूगल पे 4443 रिव्यूज है, जो कि मैं गूगल को इतना इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देता हूँ, क्योंकि गूगल में आ, लोग जानबूझ के अच्छे कमेंट्स भी डालते हैं और खराब कमेंट्स भी डालते हैं, ठीक है, मतलब खराब रिव्यूज भी डालते हैं, अच्छे रिव्यूज भी डालते हैं, तो उसमें है ना थोड़ा बहुत तो हमें यूं कहते हैं ऊपर नीचे हो जाता है, क्योंकि एक बंदा एक से ज्यादा डाल सकता है। अब होस्ट एडवाइस जो है इसमें मैं सबसे ज्यादा ट्रस्ट करता हूं, भले ही इसमें रिव्यूज थोड़े कम हो, लेकिन मैं ट्रस्ट सबसे ज्यादा होस्ट एडवाइस को करता हूं, क्योंकि होस्ट एडवाइस में एक बंदा सिर्फ एक ही रिव्यू डाल सकता है, चाहे वो अच्छा डाले या खराब, ठीक है। तो कोई बंदा जानबूझ के बहुत सारे रिव्यूज डाले किसी कंपनी को खराब नहीं बना सकता है, और जानबूझ के बहुत सारे अच्छे रिव्यूज डाले किसी कंपनी को अच्छा भी नहीं बना सकता है। तो ये सबसे अच्छी बात है होस्ट एडवाइस की। और होस्ट एडवाइस में एक और खास बात यह कि होस्ट एडवाइस एक ऐसी रिव्यू वेबसाइट है जहां पर सिर्फ और सिर्फ होस्टिंग कंपनीज के रिव्यूज डाले जाते हैं, है ना। तो मैं जब भी कोई होस्टिंग चेक करता हूँ ना, सबसे पहले होस्ट एडवाइस पे उनका नाम सर्च करता हूँ उस कंपनी का और देख लेता हूँ कि उस पर क्या रिव्यूज है। ये मेरा पहला स्टेप होता है किसी भी कंपनी की होस्टिंग को खरीदने से पहले। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ एक ही कंपनी का होस्टिंग खरीदता हूँ, मेरे पास 15 से 20 कंपनी के होस्टिंग पड़े हुए हैं जिसको मैं हर रोज रेगुलरली टेस्ट कर रहा हूँ, मेरी टीम टेस्ट कर रही है, ठीक है। और कुछ कंपनीज ऐसी है जिनको मैं खुद से भी टेस्ट कर, कर रहा हूँ, ठीक है। तो माइल्स वेब एक ऐसी कंपनी है जिसको मेरी टीम जो है रेगुलरली टेस्ट करती रहती है, क्योंकि हमारे बहुत सारे वेबसाइट माइल्स वेब पे होस्टेड है, ठीक है। तो हमें जब भी किसी और की मतलब किसी क्लाइंट की वेबसाइट को ज्यादा बूस्ट करना होता है तो हमेशा चेक करते रहते हैं कौन सी कंपनी इससे अच्छी है, कौन सी कंपनी उससे भी अच्छी है, कौन सी कंपनी उससे भी अच्छी है। मतलब हम चेक करते रहते हैं कि अगर कोई जो कोई क्लाइंट ऐसा बोले कि हमारा ट्रैफिक कम आ रहा है, ठीक है, ऐसा कुछ भी आता है, तो उनके ट्रैफिक को बूस्ट करने के लिए हम माइग्रेट कर देते हैं किसी और होस्टिंग में जो कि अभी वाले होस्टिंग से बेटर परफॉर्म कर रही है, ठीक है। तो हमारे लिए टेस्टिंग करते रहना एक रोज की बात है। चलिए अब सर्च पे भी आप देख सकते हो 4.6 है। तो हमारा जो मेन चीज ये रहता है, हमारा मेन गोल क्या है, हमें देखना है क्या सभी प्लेटफॉर्म पे इनका रिव्यू 4.5 से ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे ट्रस्ट पायलट में 4.9 है, होस्टेड 4.6 है, यहाँ पे 4.6 है, बस गूगल पे 4.4 है। क्योंकि गाइस बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो किसी कंपनी को बदनाम करने के लिए खराब रिव्यूज डाल देते हैं गूगल पे, क्योंकि एक, एक ही ईमेल आईडी से एक ही, एक ही रिव्यू डाल सकते हैं, लेकिन अलग-अलग ईमेल आईडी से बहुत सारे रिव्यू डाल सकते हैं ना गूगल पे, तो ये चीज चलता रहता है। जैसे मैं गूगल को तो ध्यान, ध्यान देता नहीं हूँ, ठीक है। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो इसका जो रिव्यू है वो 4.5 के आसपास तो आ ही रहा है, भले हम गूगल भी चेक कर लें, है ना। काफी ज्यादा रिव्यू, चार हजार चार सौ तिरालीस रिव्यू, मतलब बहुत ज्यादा रिव्यूज होते हैं, ठीक है। फिर भी 4.4 का जो है जो रेटिंग है वो मेंटेन कर पा रहा है, तो बहुत ही अच्छी कंपनी है। अब यहां पर आपको मिल जाता है WordPress hosting, shared hosting, cPanel hosting, cloud hosting, reseller hosting, ये सारी तरह की होस्टिंग मिल जाती है। सर्टिफिकेट मिल जाता है, गूगल वर्कस्पेस मिल जाता है, डोमेन वगैरह ले सकते हो आप। यहाँ पे वीपीएस मिल जाता है, डेडिकेटेड सर्वर्स मिल जाते हैं। अब वीपीएस में भी आपको मैनेज वीपीएस मिल जाता है, विंडोज वीपीएस मिल जाता है, सी पैनल वीपीएस मिल जाता है, फोर एक्स वीपीएस और साइबर पैनल वीपीएस मिल जाता है। बहुत सारी कंपनियों के पास ये सारे ऑप्शन भी नहीं होते हैं, ठीक है। अब नॉर्मली जो बंदा वीपीएस लेता है वो वीपीएस होस्टिंग लेता है सिंपली और डेडिकेटेड सर्वर्स लेता है, ठीक है। अब इन सब के बारे में आगे बात करेंगे, क्योंकि हम बात कर रहे हैं अभी सिर्फ और सिर्फ ब्लॉगिंग के लिए। ब्लॉगिंग के लिए जो सबसे अच्छी होस्टिंग कौन सी है, हम इसके चीज के बारे में बात कर रहे हैं। देखो अब आप ये पूछो कि सबसे अच्छी होस्टिंग कौन सी ब्लॉगिंग के लिए, तो मैं तो बोलूंगा डेडिकेटेड सर्वर ले लो, क्योंकि सबसे पावरफुल तो यही चीज है। लेकिन गाइस बिगिनर के लिए बहुत कॉस्टली होता है डेडिकेटेड सर्वर, है ना। तो इसीलिए जो बिगिनर्स जो शुरू करते हैं वो हमेशा शेयर्ड होस्टिंग के साथ शुरू करते हैं। और अब अभी फिलहाल इस वीडियो में बात करने वाले हैं शेयर्ड होस्टिंग की, ठीक है। तो अब यहां पर हम शेयर्ड होस्टिंग में क्लिक करके ओपन कर लेते हैं, लेकिन क्योंकि हम बात कर रहे हैं माइल्स वेब की, ठीक है, माइल्स वेब कंपनी की हम बात कर रहे हैं। माइल्स वेब कंपनी कुछ खास है, कैसे? अगर आप यहां पर चले जाते हो वर्डप्रेस में, ठीक है। अब जाने से पहले बताऊंगा मैं आपको, प्लान्स चेक कर लो एक बार। Ignite sixty rupees per month, Elite एक सौ दस रुपीज पर मंथ और one ninety eight rupees per month Stellar, और अल्फा क्लाउड को छोड़ते हैं क्योंकि ये क्लाउड में आता है, ठीक है। तो मेन जो कम, तीन हमारे पास प्लान रहते हैं वो है इग्नाइट, इलाइट और स्टेलर, और इनकी प्राइसिंग है सिक्सटी, वन टेन और वन नाइनटी एट, ठीक है। अब चलते हैं वर्डप्रेस में।
अब हम ओपन करने वाले वर्डप्रेस होस्टिंग को। अब वर्डप्रेस होस्टिंग में हम प्राइसिंग चेक कर लेते हैं, 60, 110 और 198। तो गाइज हमें माइल्स वेब में शेयर्ड होस्टिंग के प्राइस पे वर्डप्रेस होस्टिंग मिल रहा है, है ना। तो ये बहुत ही खास बात है क्योंकि वर्डप्रेस होस्टिंग बहुत ज्यादा पावरफुल होता है शेयर्ड होस्टिंग से, है ना। तो जब हम हमारे पास सेम प्राइस में वर्डप्रेस होस्टिंग जब हमें मिल रहा है तो डेफिनेटली हमें वर्डप्रेस होस्टिंग लेना चाहिए, ठीक है। क्योंकि वर्डप्रेस होस्टिंग के अंदर कुछ रिसोर्सेज जो होते हैं, जैसे कि हर होस्टिंग में कुछ रिसोर्सेज होते हैं, जैसे कि हम रैम की बात कर लेते हैं, कोर सीपीयू की बात कर लेते हैं, या फिर एंट्री प्रोसेस की बात कर लेते हैं। तो ये जो चीजें होती है ना, ये ही किसी होस्टिंग को खास बनाती है। और इसी चीजों के बारे में डिटेल्स कोई भी कंपनी बताती नहीं है सामने। लेकिन वर्डप्रेस होस्टिंग की अगर हम बात करें तो वर्डप्रेस होस्टिंग के अंदर ये जो रिसोर्सेस है ये शेयर्ड नहीं होते हैं और शेयर्ड होस्टिंग में ये शेयर्ड होते हैं। जब कोई चीज शेयर होती है तो सबको थोड़ा-थोड़ा मिलता है, लेकिन जब कोई चीज डेडिकेटेडली मिलती है आपको जो बिल्कुल भी शेयर ना हो, तब आपको ज्यादा मिलता है। जब आपको ज्यादा मिलेगा तो ज्यादा पावर भी मिलेगा, जब ज्यादा पावर मिलेगा ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी आपको। तो इसीलिए वर्डप्रेस होस्टिंग को खास माना जाता है। लेकिन मैं बताऊंगा आपको कि कौन से प्लान में आपको कितना रैम, कितना सीपीयू, ये सब चीजें मिलती है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इसीलिए तो आप ये वीडियो देख रहे हो आगे, नहीं तो डिस्काउंट लिंक तो आपको पता आप कब के क्लिक कर चुके होते हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और उसके थ्रू आपको 90% डिस्काउंट भी मिल जाता, ठीक है। लेकिन आप अभी ये वीडियो देख रहे हो वो इसलिए देख रहे हो क्योंकि मैं आपको सारी डिटेल बताने वाला हूं। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहला प्लान है इग्नाइट। गाइस यहाँ पे Free Domain नहीं मिलेगा। इलाइट प्लान है, यहाँ पे आपको Free Domain नहीं मिलेगा, ठीक है। दोनों ही प्लान में आपको Free Domain नहीं मिलते हैं। ठीक, क्लियर जो बातें हैं वो मैं बता, बता रहा हूं आपको, ठीक है। अब देखा जाए तो यहां पर भले ही आपको Free Domain नहीं मिलते, लेकिन आपको डोमेन का पैसा भी देना नहीं पड़ेगा अलग से, क्योंकि मैं आपको डिस्काउंट लिंक के साथ साथ एक Promo Code भी दे रहा हूं। उस Promo Code को डालते ही आप ही मान के चलो लगभग जो डोमेन का पैसा है ना वो और आपको डिस्काउंट होके मिल जाएगा। मतलब 80% का डिस्काउंट तो आपको मिल ही रहा है, और ऊपर से आप जब जैसे Promo Code हमारा एंटर करते हो, ठीक है, तो लिंक प्लस Promo Code दोनों मिलके आपको 90% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो जो भी डोमेन का पैसा आपको एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है वो वैसे ही डिस्काउंट हो जाएगा, ठीक है। तो एक तरह से आप मान के चलो कि आपको सभी प्लान्स का Free Domain मिल रहा है, ठीक है। अब ऐसे में यहां पर देखते हैं कि हम कौन सा प्लान लें। सबसे पहले इग्नाइट और इलाइट की बात कर लेते हैं, स्टेलर के बारे में बाद में बात करेंगे। इग्नाइट की बात करें तो यहां पर आपको एक वेबसाइट आप होस्ट कर सकते हो, यहां पर आप 5 वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। तो अगर आप प्लान कर रहे हो सिर्फ और सिर्फ एक ही वेबसाइट होस्ट करने का, तब तो आपके लिए इग्नाइट प्लान सही है। आपको सभी में, सारे ही प्लान्स में अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिलेगा, मतलब जितने चाहे उतना ट्रैफिक आपका आ सकता है मंथली, ठीक है। अब यहां पर आपको 2 ईमेल अकाउंट मिल रहा है, यहाँ पे 20 ईमेल अकाउंट मिल रहा है, ठीक है। अगर आप एक ही वेबसाइट में के लिए यूज करने वाले हो तो 2 ईमेल अकाउंट आपके लिए बहुत है।
अब एक ही वेबसाइट यूज करने वाला है तो एक डेटाबेस भी आपके लिए बहुत है। अनलिमिटेड एसएसएल आपको यहाँ मिलेगा, one click installer, powerful control panel है, ठीक है, और डेली बैकअप मिलेगा। और सबसे सस्ते प्लान में कोई भी कंपनी डेली बैकअप नहीं देती है, माइल्सवेब देती है लेकिन आपको, ठीक है। और लाइट स्पीड आपको यहाँ पर सर्वर मिलता है और प्लस आपको लाइट स्पीड कैशे भी मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर लाइट स्पीड के बारे में बता दूं आपको, दुनिया का सबसे फास्टेस्ट सर्वर होता है लाइट स्पीड सर्वर। तो आपकी वेबसाइट को लाइट स्पीड सर्वर पे होस्ट किया जाता है। वेबसाइट बिल्डर मिलेगा आपको अलग से माइल्सवेब का। वर्डप्रेस होस्टिंग में ये सारे फीचर्स, सारे के सारे फीचर्स आपको मिलेंगे, ठीक है, वो भी सस्ते वाले प्लान में। तो यहाँ पे कहीं भी किसी भी चीज की कोई लिमिटेशन नहीं है। स्टेजिंग टूल मिल रहा है आपको, वर्डप्रेस मल्टी साइट मैनेजमेंट मिल रहा है, और सबसे खास बात यह कि प्रीमियम सीडीएन मिल जाता है आपको। अब गाइस ये जो प्रीमियम सीडीएन है ना, ये एक्चुअल में आपको बहुत बेनिफिट पहुंचाने वाला है। कैसे ये बताता हूं। या इसके होने से आपकी वेबसाइट की स्पीड 25 गुना बढ़ जाती है, 25 गुना बढ़ जाती है। आप इमेजिन भी नहीं कर सकते सीडीएन इतनी पावरफुल चीज है। आप सोच रहे होंगे नीचे लिखी हुई है चीज तो इसमें क्या ही बात होगी, वैसे तो इसको ऊपर लिखना चाहिए था कंपनी को, लेकिन गाइस ये जितना पावरफुल ये चीज है ना प्रीमियम सीडीएन, ज्यादातर लोग समझते नहीं। कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, सीडीएन का मतलब होता है कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क। ये आपके वेबसाइट को दुनिया भर के सर्वर्स में एक कॉपी रखी जाती है जिसके थ्रू कोई भी बंदा किसी भी लोकेशन में बैठ के आपकी वेबसाइट को ओपन करे, उसके नजदीकी लोकेशन पे जो सर्वर पड़ा है वहां से आपकी वेबसाइट उठा के दिखाई जाएगी। तो यानी कि दूरी कम हो रही है, दूरी कम हो गई तो टाइम कम लगेगा। जब टाइम कम लगता है इसका मतलब है स्पीड बढ़ रहा है, है ना। और जो वेबसाइट जल्दी लोड होता है उसको गूगल ज्यादा ऊपर रैंक करता है, ज्यादा ऊपर रैंक करेगा तो क्या आएगा, ट्रैफिक आएगा ना। तो बस यही चीज है, इसी यही कॉन्सेप्ट यहां पर लगता है, ठीक है। ऑन डिमांड बैकअप मिल जाता है आपको, और ऑब्जेक्ट कैशे मिलता है। ऑब्जेक्ट कैशे से भी आपकी वेबसाइट की स्पीड और भी ज्यादा बढ़ती है, ठीक है। सारी चीजें एनहांस, आपको डीडीओएस प्रोटेक्शन मिल जाता है, सब कुछ आपको इस प्लान में मिल जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं सेकंड प्लान में। अब अगर सेकंड प्लान की अगर सीधी सीधी बात बताऊं तो यहां पर आपको डिफरेंस, जो मेन डिफरेंस आपको जो देखने को मिलेगा वो ये है कि आपको 10 डेटाबेस है, 20 ईमेल आईडी है, 75 जीबी का एसएसडी। अभी एसएसडी तो देखना ही नहीं है, मैं तो पहले आपको बोल दूं, कभी भी मैं किसी भी क्लाइंट को भी जब बोलता हूं सबसे पहले तो आप स्टोरेज को मत देखो, storage is not important, storage important नहीं है। क्यों? क्योंकि गाइस देखो, एक ब्लॉग जब आप स्टार्ट करोगे ना, उस ब्लॉग में आप 50 जीबी स्टोरेज भरते भरते आपको 3 से 4 साल लग जाएंगे। ये सच्चाई है। कितने भी इमेज डाल लो, कुछ भी कर लो आप, आपको कंप्रेस तो करना पड़ेगा, ऑप्टिमाइज तो करना पड़ेगा इमेजेस को, और टेक्स्ट का तो कोई साइज में होता ही नहीं है, देखा जाए तो कुछ केबी में होता है। अब एक जीबी का मतलब होता है 1000 एमबी, और हर एमबी में 1000 केबी होता है। तो आप सोच सकते हो कि एक एक दो दो केबी का टेक्स्ट होगा आपका, ठीक है। अब एक एमबी के अंदर अंदर आप यूं मान के चलो लगभग 500 ब्लॉग पोस्ट आप डाल सकते हो एक एमबी में, और ऐसे ही 1000 एमबी आपको मिल रहे हैं। तो आप इमेजिन कर लो 1000 इंटू 500, पूरे 4-5 साल से भी ऊपर लग जाएंगे तब भी आपको 50 जीबी का स्टोरेज नहीं भरेगा। तो इतना ज्यादा स्टोरेज यहां पर होता है जो कि हम समझते नहीं है, हम फालतू में अपना ज्यादा पैसा खर्च कर देते हैं, ठीक है। अब अगली चीज, यहाँ पे पांच वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। अब आप पांच वेबसाइट होस्ट करना चाहते हो या फिर दो वेबसाइट होस्ट करना चाहते हो, अब दोनों ही केस में आपको प्लान तो इलाइट ही लेना है, क्योंकि दूसरा वेबसाइट भी आप यहाँ तो होस्ट कर नहीं सकते हो। तो सीधी सीधी बात है, कॉन्सेप्ट बता देता हूं आपको। अगर आपको एक से ज्यादा वेबसाइट होस्ट करना है तो बिल्कुल दिमाग मत लगाओ, इलाइट प्लान ले लो, कहने का मतलब ये है, ठीक है। अब पहले प्लान में आपको मिल जाता है one GB RAM one core CPU, दूसरे प्लान में आपको मिल जाता है two GB RAM one core CPU, तीसरे प्लान में आपको मिल जाता है टू जीबी रैम और टू कोर सीपीयू, ठीक है। तो यहां पर आपको टू जीबी रैम और टू कोर सीपीयू आपको इस थर्ड, थर्ड प्लान में मिलेगा। इसीलिए स्टेलार प्लान का रोल सबसे बढ़ जाता है, क्योंकि यहां पर आपको सबसे बढ़िया रैम और सबसे बढ़िया सीपीयू मिलता है, ठीक है। अब यहां पर आपको सौ वेबसाइट आप होस्ट कर सकते हो। अब आपको एक से ज्यादा वेबसाइट होस्ट करना है तो आप भले ये वाला भी ले सकते हो, ये वाला भी ले सकते हो। तो आप अगर थोड़ा सा अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो मैं कहूंगा स्टेलार प्लान ले लो। अब स्टेलार प्लान में आपको सबसे बढ़िया बेनिफिट क्या हो रहा है, अब आप हमारे Promo Code का यूज करके एक्स्ट्रा डिस्काउंट तो ले ही रहे हो। अब इसके केस में तो क्या कि आपका डोमेन का पैसा भले ही उस Promo Code से कट रहा था, कट के आपका डिस्काउंट हो रहा था, लेकिन डबल डबल डिस्काउंट तो नहीं हो रहा है ना। यहां पर आपको Free Domain भी मिल रहा है और ऊपर से फिर भी आप हमारा Promo Code यूज कर सकते हो। तो आपको जहां टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है, Free Domain होने की वजह से आपको एक्स्ट्रा छह सौ दस रुपए और आपके बच जाते हैं, ठीक है। और मैं कहूंगा कि आप कोई भी प्लान परचेस करो, आपको कम से कम तीन साल के लिए परचेस करना चाहिए, क्योंकि इससे आपको सबसे ज्यादा सस्ते प्लान्स देखने को मिलेंगे अगर आप तीन साल के लिए परचेस करते हो तो, ठीक है। तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है कि अगर आप इसे तीन साल के लिए परचेस करोगे। ओके, तो अब मैं आपको बता दूं कि अगर आप एक बिगनर है, आपको नहीं पता है कि आप कितना टाइम इन्वेस्ट कर सकते हो रोज ब्लॉग पोस्ट वगैरह डालने में, तो जो है आप यहाँ पर इग्नाइट प्लान ले सकते हो, ठीक है। अगर आपको क्लियरली पता है कि आपको एक से ज्यादा वेबसाइट होस्ट करना है, ठीक है, तो उस केस में आप इलाइट प्लान ले सकते हो। तब भी मैं कहूंगा कि एक बिगिनर के लिए ये सबसे सही रहेगा, क्योंकि यहाँ पर भी आपका ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं लगेगा। और इसके बाद आता है स्टेलर प्लान। अब इस केस में यह था कि आपको पता है कि आप डेडिकेटेडली हर रोज ये कम से कम एक घंटा दे सकते हो अपने ब्लॉगिंग के लिए, तो आंख बंद करके आप स्टेलर प्लान ले लो, ठीक है। ये सबसे बेस्ट प्लान है और सबसे ज्यादा बेनिफिट भी आपको इसी प्लान में मिलेगा, ठीक है। अब हम देख लेते हैं कि हमें कितनी कॉस्टिंग फाइनली लगने वाली है सब कुछ यूज करने वाले। मैंने अपना डिस्काउंट लिंक यूज कर रखा है, ठीक है, तो अस्सी परसेंट डिस्काउंट तो मुझे वैसे ही मिल रहा है। अब मैं क्या करूंगा, Promo Code भी डालूंगा, तो मैं आपको डाल के दिखाता हूं। सबसे पहले हम ले लेंगे इग्नाइट प्लान, और इग्नाइट प्लान में हम इस चीज को अप्लाई करके देखेंगे। तो हम देखेंगे, सबसे पहले ओपन कर लिया हमने इसको। हमें चाहिए एक डोमेन, रजिस्टर है न्यू डोमेन, तो हम यहाँ पे डोमेन को एंटर कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल, um, कुछ भी डाल देंगे, ठीक है। आ, ये डाल दिया, चेक कर लेते हैं। ओके, डोमेन अवेलेबल है, ऐड टू कार्ट कर लेते हैं इसको, ठीक है, ऐड हो गया है। कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं।
ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं इसको तीन साल के लिए लूंगा, मंथली नहीं लूंगा, मैं तीन साल के लिए लूंगा, ठीक है। तो ये मेरा हो गया तीन साल के लिए सिर्फ ढाई हजार रुपए। अब गाइज यहीं पर बात खत्म नहीं होती है, ये इसको इस पर हम फर्दर डिस्काउंट और ले सकते हैं। अभी हमने Promo Code तो अप्लाई किया भी नहीं है, अभी तो हमारे एटी परसेंट डिस्काउंट हुआ है, अभी तो हमने Promo Code यूज किया भी नहीं है, ठीक है। ये देखिए ये एटी परसेंट डिस्काउंट तो हमारा हो गया है। अब टेन परसेंट और डिस्काउंट हमें अप्लाई करना है, तो उसके लिए क्या करेंगे, सारी चीजें हमने चेक कर ली, अब हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर हमारा जो डोमेन है इसको रिमूव नहीं करना है आपको, यहाँ पर आईडी प्रोटेक्शन को चेक नहीं करना है, इसको ऐसे ही छोड़ देना, कुछ भी नहीं करना है यहाँ पे, और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है आपको। अभी हमारा जो डोमेन है ये भी ऐड हो जाएगा यहाँ पे। ऐड होने के बाद तीन हजार सात सौ रुपए हो गए, क्यों? क्योंकि डोमेन का पैसा भी यहाँ पे ऐड होता है। अब हम हमारा Promo Code एंटर करेंगे। Promo Code है DMarketingWall10, ठीक है। वैलिडेट कोड पे क्लिक कर देंगे। अब आप देख सकते हो तीन हजार सात सौ जो था, अब आप यहाँ पे देख सकते हो तीन हजार चार सौ बहत्तर रुपए हो गए, ठीक है। अब ये डिस्काउंट उतना ही बढ़ता जाएगा जितना आप बड़ा प्लान लोगे। आप जितना बड़ा प्लान लोगे आपका डिस्काउंट उतना ही बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो मैं इग्नाइट प्लान आपको तभी बोलूंगा जब या तो आपके पास पहले से कोई डोमेन पड़ा हुआ हो, तो उस केस में आप ये वाला होस्टिंग ले सकते हो, या फिर अगर आपके पास ये डिस्काउंट कोड है तो आप इसका यूज कर सकते हो। मेनली मैं आपको बोलूंगा जो स्टेलार प्लान है उसमें आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट देखना, हमारा Promo Code डालते आपको उसके अंदर पूरे आठ सौ रुपए का डिस्काउंट देखने को मिलता है, ठीक है। और ऊपर से Free Domain भी मिलता है उसमें, तो आपको एक अच्छा खासा प्लान बहुत ही कम प्राइस में मिल जाएगा। यानी कि लगभग कुछ छह से सात हजार रुपए में आपको सबसे बड़ा प्लान मिल रहा है, वो भी तीन साल के लिए, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपके पास रहता है, ठीक है गाइस। तो मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। कोई भी डाउट है आपका तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। डिस्काउंट लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, अस्सी परसेंट प्लस टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको Promo Code से मिलेगा, ठीक है। तो आप अगर डिस्काउंट लिंक यूज करते हो तो आपको दूसरा फायदा यह है कि आप जब भी रिन्यू कराओगे तो आपको एक्स्ट्रा कॉस्ट नहीं देना पड़ेगा। नॉर्मली क्या रहता है कि अगर आप हमारे लिंक से अगर परचेस नहीं करोगे तो एक तो आपको डिस्काउंट कम मिलेगा और ऊपर से आपका जो है रिन्यूअल की प्राइस बढ़ जाएगी, डबल हो जाएगी। जब भी आप रिन्यू कराओगे आपकी रिन्यूअल की प्राइस डबल हो जाएगी, ठीक है। ये हर होस्टिंग कंपनी डबल रखती है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही माइल्स भी रखती है, हर होस्टिंग कंपनी अपने रिन्यूअल के प्राइस को डबल कर देती है। डबल का मतलब मान लो कि अगर आप आज आ, तीन साल के लिए तीन हजार चार सौ रुपए दे रहे हो, जब आप इसे रिन्यू कराओगे तो तीन साल के लिए आपको लगभग मान के चलो कुछ सात हजार रुपए के आसपास देना पड़ेगा, वो भी सस्ते वाले प्लान के लिए, है ना। तो इसीलिए आप रिन्यूअल पे अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो आपको हमारा लिंक यूज करना पड़ेगा, ठीक है गाइस। तो उम्मीद है कि सब कुछ आपको सही में सही समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक जरूर कर दे, चैनल को शेयर करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले ऑफर्स, आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। अब यहाँ पर दो और वीडियोस है जिनको आपको जरूर देखना चाहिए, और अगर आपको ये वाला वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को शेयर करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आगे मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।